नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जोतीने जगर में दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि चेत्रमास में नीम के पत्तो या फूलो का रस पीने से हमारे सही में क्या लाब होता है और इसका चेत्रमास में इतना क्यों महत्वद या गया है तो दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले हमारे नई महिमानों से रिक्वेस्ट है कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और पास्पे दिया बेल आइकन दबाए ताकि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे मोसम अपनी करवट बदलता है और साथ ही गर्मियों की आगमन की सुरुवात होती है मोसम के इस बढ़लाव के दोर में हमारे स्वास्त पर ध्यान देना बेहदी जरूरी होता है चेत्रमास की सुरुवात और इस दोरा नवरात्र परवा में लोगों माता की बक्ति के साथ निरोगी वर रोग प्रतिकारक समता बढ़ाने के लिए नीम के ताजे वर कोमल पत्तो का इस्तमाल करते है घ्रामिन शेत्र में नीम की पत्तियों वर फूलों का रसका सेवन प्रति दिन पूरे चेत्रमास के दोरां करते है ऐसा करना पारंपर एक हिस्सा भी माना जाता है तो चलिए दोस्तों आगे जानते हैं कि नीम की पत्तों वो फूलों में ऐसे कौन से तत्व मौजुद है जो हमारे सरी में हेल्दी वो कीटनासक मनाते हैं और ये रस हमारे सरी में क्या फाइदा पोचाता है प्राचीन आरियर उसियों से लेकर आयर्वेद और आधुनिक विग्नियान भी नीम के आउशदिये गुणों को मानता चला आया है नीम व्यापक स्तर पर संपुन भारत में दिखाई देता है चेत्रमास में नीम के ताजेवा कोमल पत्तो का रस सुबह एक गलास लगबग 20 दिनों तक लगतार पिया जाए तो हमारे सभी में तवचा संबंदी रोग होने में काफी लाप पहुचाता है जैसे खिल मुआ से, सरीर में गर्मी या फूसिया निकलना, कोई प्रकार की एलर्जी, दाद खाज, खुजली या सोराइसिस जैसी बीमारी में काफियत तक लाप पहुचाता है पेट से जुड़ी अनेको समस्याओं के निजाद पानी के लिए निम का रस बहुती सक्सम होता है पेट के कीडो को नस्ट करने में निम काफी लापकारी माना जाता है निम के फूलो को मसल कर, खर्म पानी में डाल कर छान कर पीने से कब्ज, पेट दर्द और एसिडिटी जैसी समस्याओं में काफियत तक फाइदा होता है निम का रस डाइबिटीस के रोग्यों के लिए रामबान इलाज है वियायम की कमी तथा आहार में प्रोटीन के कमी के कारण डाइबिटीस हो जाता है चेत्र मास में लगबग 30 दिनों तक एक ग्लास निम के पत्तो वा फूलो का रस सुबक खाली पेट लिया जाए तो डाइबिटीस काफियत तक नियंत्रन रहती है इसके अलावा निम एक रगतसोदक अवशदी है या कोलोस्टोन को कम करने में मदद करता है लगबग 200 ग्राम तक निम की पत्तिया प्रोग में लेने से कोलोस्टोन की मात्रा काफियत तक कम हो जाती है साथ ही चेत्रमास में निम के पत्तो पफूलो का रस एक ग्लास तीस दिनों तक लगाता लेने से हार्ट अटेक का खत्रा काफियत तक कम हो जाता है निम का रस खून को साप करने में मदद करता है जिसे हमारे चेरे की रोणक बढ़ती है और त्वच्चा रोगर हीत हो जाती है तो दोस्तो आप निम का प्रवेक कैसे करते है हमें कमेंट में जरू बताए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ सेर करे तो चलिए दोस्तों मिलते है एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार